हेलो अवरिवान, वेलकम टो फार्मारोक्स यूटूब चैनल, फार्मारोक्स के यूटूब एज़ूगेशनल चैनल में आपका स्वागत है आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे इटोरिक ऑक्सिक टेबलेट के बारे में तो हम सेखेंगे ये टेबलेट के बेजिक उसके बारे में साथ ही जानेंगे उसके डेलेटोस के बारे में जानेंगे उसके सैड एफेक्स क्या होती है, वार्निंग और कॉन्टर इंडिकेसंस को डिटेल में आज के लेक्चर के अंदर और जानेंगे कि कौनसे विमारी के अंदर इटोरीक ओक्सिप मेडिसिन को यूस किया जाता है तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर और सीखते हैं इटोरीक ओक्सिप के बारे में एक्सपट लेक्चर बाया मरसर अशिस्टम प्रोफिसर एंड फांडर अफोर्मरो्ग्स तेयंक यू पर बीन फांडरोक्स फेमिली अपडेट़ रहिया फांडर नोलेज का साथ एक्सेस करूए स्टडी मटरियल टेस्स सीरीस साथ हु साथ डिशीज औई सेड़िक बारे में फार्मारोक्स के अब उपर, सीखे दवायों के बेजिक उसके बारे में, उनके डोस के बारे में, साइड इफेक्स, वर्निंग और कॉंटर इंडिकेशन्स, एक साल तक, अफ़ाड इबल प्राइस में, वो भी सरल भासा में, फार्मारोक्स के अब उपर, तो Android यूजर, Android अब डाउनलोड करके, कोर्स को एक्सेस करो सकते हैं, आईफ़न उजर एप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर, कोर्स को एक्सेस करने के लिए, 901631-2020 पे कॉल या वाटसेप कर सकते हैं, तो अब समझते हैं, इतोरी कॉक्सीड टेबल कम करती हैं, और साथ और साथ, एनलजैस्क मतलब कि दर्द निवारक के तOR पे भी ये काम करता है, मतलब कि simpl teams हम समझे, तो ये मेडिकेसन एक पेंकीलर के तOR पे काम करता है, और सेकंड, हमारी बोड़ी के अनर होने वाली जो सुजन है, उसके सामने अपने anti-inflammatory effect देती है, क तो इसकी इलाज में ये medication use किया जाते है जैसे कि arthritis की condition की जिसमें सुजन होती है कि जिसको गठिया रोग हम कहते है कि चाहे वो osteoarthritis हो या फिर rheumatoid arthritis साथ जो enkylosing spondylitis की जो condition होती है कि जहापी दर्द भी है सुजन भी है तो ऐसे condition को treat करने के लिए itoric oxypt के ये tablets use किया जाते ह जो prostaglandins के synthesis को कि जो एक mediator होते है fever के लिए, pain के लिए और सुजन के लिए तो आप उसकी mechanism में आपको समझा दाओ कि किस तरह से etoric oxypt जो है वो काम करते है तो यहापे proper आप ध्यान देना कि पहले जो normal pathway है उसके उपर आप ध्यान दीजिए कि जो arachidonic acid है वो जो cyclo-oxygenase enzymes जो होते है उसके effect के कारण आगी जाके prostaglandins बनाते हैं और ये prostaglandins pain के mediators हो कि मलब कि जिस जगह पे ये prostaglandins release होते है तो वहाँ पे आपको pain होता है मलब कि दर्द होता है सुजन हो जोती है और बुखाराता है तो हमारी जो medication क्या करती है जो cox enzyme है उसको inhibit करती बिकास जब जहाँ पे हमें injury होती है कोई part हमारा body का damage होता है तो वहाँ पे ये prostaglandins release होत होता है तो itoicoxic जब medicine आप लेते है कि उसका समझे कि 120 mg का tablet लेते है या फिर 90 mg का तो ये medication क्या करेगी ये वाला जो pathway है वो block कर देगी जिससे ये cox की जो effect है वो completely हो जाएगी अब cox नहीं होगा तो arachidonic बले present है पर cox ना होने के कारण आगे जाके ये prostaglandins का synthesis नहीं होता और prostaglandins नहीं बनेगा तो pain के mediators कम हो जाएंगे inflammation और fever मतलब कि दर्द, susan और बुखार ये तीनों कम हो जाएंगे ये medication को लेने के बाद तो इस तरह से ये itorecoxic medication अपना काम करती है तो इसको selective cox 2 inhibitor drug कहा जाता है कि जब आप उसके detail pharmacology पढ़ते है तो उसमे classification के अंदर आ non-steroidal anti-inflammatory drugs के अंदर cox 2 inhibitor category के अंदर include होते है और वो भी selective cox 2 आगे समझ रहेते है उसके dose के बारे में कि daily dose क्या रहेगा तो 60 से लेकर 120 mg OD मतलब कि once a day दिन में एक ही बार और maximum आप 120 mg जितने dose ले सकते है पर दे तो आप समझ रहेते हैं कि अगर आप ये 120 mg वाला tablet लेते है तो उसको दिन में एक ही बार लिजिए खास कर कि अगर आप maximum dose को follow करते हैं तो once a day इस तरह से कि किसी भी time पे एक ही tablet उसको ले अगर 90 mg का भी use करते तो भी आप उसको once a day दिन में एक ही बार use करें और तीसरा condition अगर आप 60 mg का dose ले रहे हैं तो वो भी आप once a day use कर सकते हैं य करना है और वो divided dose में लेना है तो 60 mg प्लस 60 mg इस तरह से दिन में दो बार लेकर भी आप 120 mg जितना dose कर सकते हैं तो इससे फायदा ही हो था कि कई बार आपको कुछ sad effects होती हो तो वो आप minimize कर सकते कर आप उसको divided dose में ले तो हर 12 गंटे पे every 12 hour पे आप ये medication का dose ले सकते हैं और minimum dose में start करना है तो ये 60 mg के tablet दिन में एक बार भी आप ले सकते हैं तो condition ये ही आपको याद रखने हैं कि जादा से जादा 120 mg ही लेना है per day उससे जादा कभी भी dose आप ना ले क्यों नहीं लेना तो मैं आपको आगे उसके कुछ side effects समझाऊंगा serious तो उस वोक्त आपको पता च उसके जो हम कहते हैं कि uses क्या होते हैं कौनसे conditions में हम इसको use कर सेते हैं तो इटोरिक ऑक्सिप specially pain relief, pain killer के तौर पे हम use करते हैं साथ हो साथ ये medication ऐसे conditions में prescribe की जाते कि जहाँ पे pain सुजन और उनके कारण fever हो जाता है जैसे कि आपको muscles pain होता है, fever है और tooth pain की condition मलब कि दात में दर्ध हो रहा है, बहुत ही दर्ध हो रहा है दातों में और हमें पता है कि जब दातों में दर्ध होता है तो उस दौरान हमें muscles में भी pain होता है, fever भी हो जाता है, बुखार भी हो जाता है तो उस वक्त इटोरिक ऑक्सिक के tablet आपको आपके doctor या फिर pharmacist जो है, वो suggest कर सकते है फिर bone fracture जब होता है, उसके दौरान जब काफी pain होता है, muscles के अंदर जब cramps आते है या फिर आपके joint pain में भी जोड़ों का दर्ध में भी ये medication जो है, वो useful सा भी दो है कि जब bone में fracture होता है तब भी आप देखो, वहाँ पे सूजन आ जाती है, आपको बुखार भी आता है और दर्ध होता है, तिसरे condition देखे तो ऐसी conditions की जिसको हम गठिया रोग काई देखास कर, osteoarthritis है या फिर rheumated arthritis या फिर enkylosing spondylitis जैसे medical conditions में itorecoxic tablet को use किया जाता है, अब समझते हैं उसके कुछ common side effect कि common आपको nausea vomiting हो सकते मिलब कि आपको ये medication लेने के बाद उल्टी हो सकती है, पेट में दर्ध हो सकता है, epigastric pain हो सकता है, मिलब कि जो abdominal cavity में आपको pain हो सकता है, nausea मिलब कि जीग अब रहना, indigestion मिलब कि ओपाचन जैसी condition कि आपको ऐसा फिलो कि आपका खाना जो आपने खाया है वो digest नहीं हुआ है proper, या फिर आपको दस्त हो सकते है, diarrhea जो हम कहते है, heart बन वाले कि सीने में जलन या फिर आपकी जो भूख है, वो कम हो जाए कि loss of hepatite जिसको का जाते है कि पसंदिता खाना सामने होने के बावजुद आपको भूख ना लगे, पेट में जलन या फिर सीने में जलन जैसी condition आपको फिलो कि जिससे एक condition कह सकते हैं कि आपको acidity जैसा हो सकता है, अगर ये medication आप लेते हैं, तो दियान यह रखे कि अगर आपको acidity होती है तो साथ में antacid कोई भी आप ले सकते हैं, कि चाहे आप raviprazil लो, pentoprazil या फिर ranitidin फिर amotidin जैसे कोई antacid साथ में ले सकते हैं, फिर बात करते हैं, उसके कुछ serious side effect है कि इतोरी कॉक्सिप को कब नहीं लेनी चाहिए, कि अगर आपको कुछ ऐसे serious side effect होते हैं, जैसे कि आपके heartbeats जो है वो irregular हो जाते हैं, मलब कि दिल की धड़कन ने अनियमित हो जाना कि कई के बार ये normal heartbeat का इस तरह से ECG होता है, fast होतो इस तरह से आपको ECG देखता है और slow होतो इस तरह से, बड़ irregular में क्या होता है कि कुछ कई बार heartbeat प्लस हो जाते हैं, कई बार heartbeat कम हो जाते हैं, तो ऐसे condition अगर आप feel करते हैं, etoric occip लेने के बाद तो तुरन उसको लेना बन कर देजे, फिर कुछ लोगों का जो blood pressure हो काफी high हो जाता है, कि जो हमें normal पता है, कि normal blood pressure रहता है 120 से लेकर 80, कि जो systolic और diastolic के अंदर है, और वो unit रहता है mm mercury unit, तो जब आपका blood pressure काफी high हो जाता है, अगर ये medication लेने के बाद तो तुरन उसको लेना बंद कर देना चाहिए, because ये आपके लिए dangerous साबित हो सकता है आगे जाके, फिर कुछ लोगों को edema, edema मतलब कि उसका simple English meaning समझे तो inflammation, sujan हो जानी, तो बले ये medication anti-inflammatory है, पर कुछ लोगों को अगर ये medication suit ना करे, और उसको उसकी allergy हो जाती है, तो allergic reaction य इंदर edema हो जाता है, अगर वो itoric oxyb use करते हैं, तो तुरन आपको ये medication लेना बंद कर देना, जाके आपके body के उपर sujan देखने को मिले, itoric oxyb लेने के बाद, तो समझ लिजे कि ये medication आपको suit नहीं कर रही है, फिर कुछ लोगों को dizziness ने इसमलब कि नेंद आती रहती है, और इतनी निंद आएगी कि वो पूरा दिन फिर सोते ही रहा है, ऐसी condition हो, तो वो भी हम एक serious side effect के तोर पे उसको consider कर सकते हैं, फिर कुछ लोगों को काफी सरदर्ध होता रहता है, तो भी आपको ये medication ले लेनी चाहिए, तो यहाँ पर advice एक, stop taking if you feel any of serious side effect of the medicine की, कोई भी ऐस serious side effect आपको देखने को मिलती है, कि चाहिए आपके heartbeat increase हो रहे है, decrease हो रहे है, irregular हो गया है, blood pressure बढ़ रहा है, dizziness, सरदर्ध, या फिर allergic reactions के तौर पे आप EDMA फिल कर रहे हैं, Contraindications देखें, तो किन लोगों को ये medication यूज़ नहीं करनी है, तो अगर आपको allergy है, non-steroidal anti-inflammatory drug की को यूज़ ना करें, अगर आपको iconic heart disease है, क्या आपका heart, मलब क्या आपका दिल जो है, वो कमजोर हो already, या फिर heart failure की आप patient है, तो भी उसको यूज़ ना करें, peripheral arteries disease, क्या आपके arteries के अंदर इस तरह से cholesterol या फिर fat जमा है, तो भी यूज़ ना करें, फिर cerebrovascular जो problem होते हैं, उसमें भी ये medication यूज़ ना करें, फिर अगर आपका peptic ulcer है, कि gastric में ulcer है, duodenal ulcer है, या फिर isophagial ulcer है, तो भी ये लोग ये medication को यूज़ ना करें, बिकाज ये medication लेने से ulcer के condition और ज्यदा खराब हो सकती है, फिर आपको liver related problem है, आपका liver अच्छे से काम नहीं कर रहा है, या फिर आपके kidneys अच्छे से काम नहीं करें, तो भी it paracetamol ही based है, उसके अलावा कोई भी non-sterole anti-intelated drug बच्चों में यूज़ ना करें, उसी तरह से pregnancy में भी safe medication जो है, वो paracetamol ही रहती है, तो ये दोनों condition में अगर आपको pain है, सूजन है, fever है, तो सिर्फ और सिर्फ आप PCM की जिसको paracetamol हम कहते हैं, वो ही यूज़ करें, यूज़ भी itoric oxide को use ना करें, तो यह हो गए उसके warning या फिर contraindications, तो ऐसे ही सिखे दवायों के basic use के बारे में, उनके dose क्या होते है, उनके side effects, उनके warning, contraindications, एक साल तक affordable price में, वो भी सरल बासे में, जैसे अभी सिखा, ऐसे ही सिखे दवायों के बारे में, उनके PDF access कर सकते है PPDs access कर सकते हैं, और वो भी affordable price में, एक साल तकते हैं, डाउनलोड करें आप Pharma Rocks, Android user, Android app डाउनलोड कर सकते हैं, iPhone user app store से, या फिर 9016312020 पे आप हमें WhatsApp कर सकते हैं, तो links आपको description box में मिल जाएगी, good luck and all the best.